दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel defence point पर। और हमारे आज के इस वीडियो से हम शुरू करने वाले हैं Coast Guard Navik Exam की तैयारी के लिए साइंस का एक नया चैप्टर जो कि हमारा होने वाला है मैकेनिक्स में से kinetics and motion under gravity. काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि यहाँ से जो है नाविक एग्जाम में न्यूमेरिकल्स भी पूछे जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसके बेसिक्स और कुछ क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे। साथ ही हमारा जो नेक्स्ट वीडियो होगा इसमें हम इसके एडवांस लेवल के क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल्स को भी जो है देखेंगे। तो वीडियो जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और स्पेशल होने वाला है, तो इसको पूरा ज़रूर से देखना है और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि एक तोप का गोला दागा गया है, तो इस गोले की गति निम्न में से किसका एक उदाहरण है। ठीक है, तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं प्रक्षेप्य गति, सरल रेखीय गति, ऊर्ध्वाधर गति या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए एक तोप का जब गोला दागा जाता है तो वो उदाहरण होता है प्रक्षेप्य गति का। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए प्रक्षेप्य गति जब वर्ड आया है तो आप लोगों को एक चीज़ याद रखनी है कि प्रक्षेप्य गति जो होती है वो सदैव ही परवलयाकार होती है। ठीक है, तो ये याद रखना है कि ये सदैव परवलयाकार होती है और इसके कुछ एग्जाम्पल्स भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आप लोगों को याद रखना है कि धनुष से छूटा हुआ बाण जो होता है वो भी प्रक्षेप्य गति का उदाहरण है। इसके अलावा हवाई जहाज से जब बम गिराया जाता है तो वो भी इसका एक उदाहरण होता है। और एक उदाहरण आप लोगों ने देख ही लिया कि तोप का गोला दागने पर। ठीक है, तो ये आपको याद रखने हैं, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि न्यूटन का पहला नियम इनमें से किसके रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकिन इजी क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन दिए गए हैं आघूर्ण का नियम, घर्षण का नियम, जड़त्व का नियम या फिर गति का नियम। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि न्यूटन की गति का पहला नियम है क्या। ठीक है, तो देखिए न्यूटन ने बताया था कि यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वो विराम अवस्था में ही रहेगी और यदि वो कोई चाल में चल रही है तो वो चल रही होगी। ठीक है, जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल लगा करके उसकी वर्तमान अवस्था जो होगी उसमें परिवर्तन ना किया जाए। तो ये जो था वो न्यूटन की गति का पहला नियम था। और देखिए इसे जो है वो जड़त्व के नियम के भी नाम से जाना जाता है, यानी कि लॉ ऑफ इनर्शिया। तो इस क्वेश्चन के लिए हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जड़त्व का नियम। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि एक तोप फायरिंग के बाद में पीछे क्यों हट जाती है। ठीक है, तो तोप जो होती है यानी कि कैनन, वो फायरिंग करने के बाद में थोड़ी सी पीछे की ओर हट जाती है। ठीक है, यानी कि अचानक उसको पीछे की ओर धक्का लगता है। तो ऐसा किसके कारण होता है ये आपसे पूछा है। तो ऑप्शन दिए गए हैं उत्सर्जित गैसों, गैसों का पीछे की ओर धक्का लगने से, ऊर्जा का संरक्षण नियम के अनुसार, न्यूटन की गति का तीसरा नियम या फिर न्यूटन की गति का पहला नियम।
तो देखिए तोप फायरिंग के बाद में पीछे हट जाती है न्यूटन की गति के तीसरे नियम के कारण, ठीक है, यानी कि according to the law of Newton's third law, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, न्यूटन की गति का तीसरा नियम। चलिए अब बात कर लेते हैं कि न्यूटन की गति का तीसरा नियम बोलता क्या है, यानी कि क्या नियम होता है। तो न्यूटन ने बताया था कि प्रत्येक क्रिया के बराबर और परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, ठीक है। तो यही जो है वो न्यूटन की गति का तीसरा नियम था। तो इसके जो है कुछ एग्जाम्पल भी बनते हैं, तो मैं अगर आपको बताऊं तो देखिए बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाला जो व्यक्ति होता है वो भी थोड़ा सा पीछे की ओर उसको झटका लगता है, ठीक है। और रॉकेट को जब वो मुड़ाते हैं तो उसमें भी जो है न्यूटन की गति का तीसरा नियम लगता है। तो ये एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण जो होता है वो होता क्या है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण की डेफिनेशन क्या होती है, यानी कि परिभाषा क्या होती है, ठीक है। तो देखिए किसी भी वस्तु के वेग में परिवर्तन की जो दर होती है उसको हम लोग त्वरण बोलते हैं, ठीक है। किसको? वेग में परिवर्तन की दर, ठीक है। तो अब देखिए त्वरण जो है वो एक सदिश राशि होती है और इसका मात्रक भी आप लोगों को पता होगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, ठीक है। तो अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर ऑप्शंस के अकॉर्डिंग त्वरण होगा क्या। तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं मात्रा के व्युत्क्रमानुपाती, बल के व्युत्क्रमानुपाती, मात्रा के समानुपाती या फिर बल के समानुपाती, ठीक है। ये यहाँ पे कंटेंट में थोड़ा रॉन्ग टाइप हो गया है तो ये बल के समानुपाती होगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर जो ऑप्शंस आपको दिए गए हैं इसमें दोनों ऑप्शन सही हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। लेकिन ये दोनों जो है वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करते हैं कि कंडीशन क्या होती है, ठीक है। चलिए ये भी चीज़ समझ आ गई। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि आवेग किसके तुल्य होता है, ठीक है। तो देखिए ऑप्शंस दिए गए हैं बल में परिवर्तन, संवेग में परिवर्तन, त्वरण में परिवर्तन या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए आवेग, ठीक है, आवेग की बात हो रही है तो सबसे पहले बात करते हैं कि आवेग होता क्या है, ठीक है। तो देखिए आवेग क्या होता है, जब कोई बड़ा बल किसी वस्तु पर थोड़े से समय के लिए काम करता है ना, तो उस बल का जो समय अंतराल के गुणनफल को जो है बल का आवेग कहा जाता है, ठीक है। यानी कि आवेग बराबर क्या हो गया, बल इंटू समय अंतराल, ठीक है। अब देखिए आवेग जो होता है वो तुल्य होता है संवेग में परिवर्तन के, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संवेग में परिवर्तन यानी कि चेंज इन मोमेंटम। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके एसएसआर एग्जाम में आ चुका है, ठीक है।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि यदि कोई वस्तु किसी सतह पर फिसलती है तो उसके बीच गति का प्रतिरोध कम करने वाला बल कौन सा होता है। ठीक है, तो देखिए इसके बारे में हम सभी लोग जानते हैं कि जब भी कोई वस्तु फिसलती है और उसके बीच में जो प्रतिरोध कम होता है वो घर्षण बल के कारण कम होता है। ठीक है, यानी कि फ्रिक्शन फोर्स। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फ्रिक्शन, यानी कि घर्षण बल। ठीक है, I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। और हाँ दोस्तों, साथ ही मैं एक चीज़ और आप लोगों को बताना चाहूँगा अनअकैडमी के बारे में। अनअकैडमी के द्वारा एक नया बैच लॉन्च किया जा रहा है एनडीए एग्जाम की तैयारी के लिए। ये बैच जो है वो तेईस जून से शुरू होने वाला है। अगर आप लोग एनडीए एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग भाई इसके लिए एनरोल कर सकते हो। काफ़ी अच्छा बैच है, डिफेंस की टॉप एजुकेटिंग फैकल्टी के द्वारा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा, जिससे कि आप लोग एनडीए एग्जाम को आसानी से क्वालिफाई कर पाओगे। तो इसके लिए जो है आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है कि अनअकैडमी का लर्नर ऐप को इंस्टॉल करना होगा, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के नीचे Description बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। उसके बाद में सिंपली आप लोगों को रजिस्टर कर लेना है और उसमें आपको डिफेंस की कैटेगरी में चूज़ करना होगा कोर्स को एनडीए, एयरफोर्स एक्सवाई और नेवी को। और उसके बाद में आप लोगों को गेट Subscription का बटन देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद में आपसे पूछा जाएगा Subscription. तो दोस्तों आप लोगों को जो है वहाँ पे Subscription प्लान को चूज़ कर लेना है और बाद में जो है आप लोगों से एक Refferal Code पूछा जाएगा। तो Refferal Code में आप लोगों को Defence Point ज़रूर से फिल कर देना है, जिससे कि आप लोगों को एक बहुत अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए आप लोग Refferal Code में Defence Point फिल करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है आप लोग इस कोर्स के लिए एनरोल कर सकते हो। सारी लिंक्स जो है आप लोगों को इस वीडियो के नीचे Description बॉक्स में देखने को मिल जाएगी। और इस दोस्तों इस कोर्स के जो है प्राइस भी जल्दी ही हाइक होने वाले हैं, यानी कि प्राइस बढ़ने वाली है, तो आप लोग समय रहते इसके लिए एनरोल कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि स्थिर गति से गोलाकार मार्ग पर घूमने वाली बॉडी में क्या होता है। ठीक है, तो देखिए स्थिर गति यहाँ पे आपको बोल दिया गया है, यानी कि स्पीड जो है वो कांस्टेंट है, और गोलाकार मार्ग पर घूमने वाली बॉडी में क्या होता है। तो देखिए एक स्थिर गति से जो गोला गोलाकार मार्ग पर घूमने वाली बॉडी होती है उसमें हमेशा स्थिर त्वरण होता है। ठीक है, यानी कि स्थिर त्वरण। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि किसी पिंड का वजन पृथ्वी के केंद्र में कितना होता है। तो I hope आप लोगों को सभी को जो है इसका आंसर पता होगा। ये क्वेश्चन काफ़ी बार जो है रिपीट हो चुका है हमारे प्रैक्टिस सेट में। तो देखिए किसी भी पिंड का जो वजन होता है वो पृथ्वी के केंद्र में शून्य होता है। ठीक है, यानी कि जीरो। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शून्य या फिर जीरो। ठीक है, पृथ्वी के केंद्र पर, ये आपको याद रखना है, पृथ्वी के केंद्र पर जो है वो जीरो होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। और काफ़ी लोग जो है पीछे भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे थे कि सर आप न्यूमेरिकल क्यों नहीं करवा रहे हो। तो दोस्तों न्यूमेरिकल जो है मैं आप लोगों को जिस चैप्टर से न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं तो उसी में जो है मैं आपको न्यूमेरिकल करवाऊंगा, क्योंकि इस चैप्टर में न्यूमेरिकल आते हैं तो मैं आपको जो है नेक्स्ट वीडियो में न्यूमेरिकल्स भी करवाऊंगा जो कि आपके नाविक एग्जाम में आते हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि जब अंतरिक्ष यान से पृथ्वी का परिक्रमण किया जाता है तो भारहीनता क्यों महसूस होती है, ठीक है, या फिर क्यों महसूस की जाती है। तो देखिए अंतरिक्ष यान से जब पृथ्वी का परिक्रमण किया जाता है तो भारहीनता महसूस होती है शून्य गुरुत्वाकर्षण की स्थिति के कारण, ठीक है, यानी कि जीरो ग्रेविटी के कारण। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शून्य गुरुत्वाकर्षण। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिया गया है कि बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स में आ चुका है। तो देखिए बल आघूर्ण की एसआई इकाई आपको पूछी गई है। तो बल आघूर्ण की एसआई इकाई होती है न्यूटन मीटर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A newton metre, ठीक है। बहुत ईजी क्वेश्चन था और आप लोगों को जो है इकाई वगैरह याद कर लेनी है क्योंकि एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन जो है यहाँ से बनते हैं। तो आप लोगों को जो है विमीय सूत्र और एसआई वगैरह मात्रक ये आपको याद कर लेने हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि यदि पृथ्वी का द्रव्यमान वही रहे, यानी कि जो द्रव्यमान है वो सेम रहे और त्रिज्या जो हो वो एक प्रतिशत कम कर दी जाए तो पृथ्वी के तल पर जी का मान में जो है वो क्या परिवर्तन आएगा, ठीक है। द्रव्यमान जो है सेम रखा गया है और त्रिज्या को जो है एक प्रतिशत से कम किया जाए, ठीक है, तो पृथ्वी के तल पर जी का मान में क्या परिवर्तन आएगा। तो देखिए जो जी का मान होगा वो दो प्रतिशत से बढ़ जाएगा, ठीक है, will increase by two percent. तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दो प्रतिशत से बढ़ जाएगा। दोस्तों इस टाइप का कंडीशनल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो इसमें जो है इस चैप्टर में कम से कम आठ से दस टाइप के क्वेश्चन इस टाइप से बनते हैं, तो आप लोग उनको याद रखिएगा, ठीक है। मैं आगे आपको इनको कवर करवा दूंगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि भारहीनता की अवस्था में एक मोमबत्ती की ज्वाला का आकार क्या हो जाएगा, ठीक है। भारहीनता, ये वर्ड आपको देखना है। देखिए भारहीनता की अवस्था में बोला गया है, ठीक है, तो मोमबत्ती की जो ज्वाला होगी उसका आकार हो जाएगा गोलाकार, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारहीनता की अवस्था में मोमबत्ती की ज्वाला का आकार गोलाकार हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि एक लोलक की कला अवधि निर्भर करती है, ठीक है, यानी कि जो पेंडुलम होते हैं, लोलक यानी कि पेंडुलम, उसकी जो कला अवधि होती है वो किसके ऊपर निर्भर करती है। तो देखिए एक लोलक की कला अवधि जो होती है वो लंबाई के ऊपर निर्भर करती है, यानी कि डिपेंड्स ऑन द लेंथ. तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लोलक की कला अवधि उसकी लंबाई के ऊपर निर्भर करती है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो देखिए गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया, ठीक है, यानी कि यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो है वो किसने दिया था, ठीक है। तो देखिए गुरुत्वाकर्षण का जो सार्वभौमिक नियम है वो न्यूटन के द्वारा दिया गया था। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए न्यूटन। काफ़ी लोग जो है इसमें गलती कर देते हैं, कोपरनिकस को सिलेक्ट करते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि ये जो सार्वभौमिक नियम है गुरुत्वाकर्षण का ये न्यूटन के द्वारा दिया गया था, ठीक है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि ऑटोमोबाइल्स के हाइड्रोलिक ब्रेक, के कार्य करने का सिद्धांत क्या होता है, यानी कि जो हाइड्रोलिक ब्रेक्स होते हैं वो किसके सिद्धांत पर काम करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साइंस में जो है ये आपके क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और बार बार जो एग्जाम्स में रिपीट होता रहता है आपका डिफेंस के एग्जाम में। तो देखिए ऑप्शन दिए गए हैं, बर्नौली का नियम, आर्किमिडीज का नियम, पास्कल का नियम या फिर न्यूटन की गति का पहला नियम। तो देखिए भाई जो हाइड्रोलिक्स ब्रेक होते हैं ये काम करते हैं पास्कल के नियम के ऊपर, ठीक है, किस पर? पास्कल के नियम के ऊपर। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, पास्कल का नियम, ठीक है, लॉ ऑफ पास्कल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन आपको दिया गया है कि किसी पिंड के संवेग में परिवर्तन की दर किसके बराबर होती है। पिंड में संवेग परिवर्तन की दर, ठीक है, तो देखिए किसी भी पिंड के संवेग में परिवर्तन की जो दर होती है वो परिणामी बल के समानुपाती होती है, बराबर होती है, ठीक है, परिणामी बल। तो भाई किसी भी पिंड के संवेग की परिवर्तन की दर जो होगी वो परिणामी बल के बराबर होगी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, परिणामी बल। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि न्यूटन की गति के नियम उन वस्तुओं के लिए सत्य नहीं है जो कि, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा कि न्यूटन की गति के नियम उन वस्तुओं के लिए लागू नहीं होते हैं या फिर सत्य नहीं है जो कि। आपको ऑप्शन दिए गए हैं, मंद गति से गति कर रहे हो, ठीक है, विश्राम अवस्था में हो, ऑप्शन नंबर सी उच्च वेग से गति कर रहे हो, या फिर ऑप्शन नंबर डी प्रकाश के वेग के तुल्य वेग से गति कर रहे हो, ठीक है। तो देखिए भाई न्यूटन की जो गति के नियम हैं वो उन वस्तुओं पर लागू नहीं होते हैं या फिर उन वस्तुओं के लिए सत्य नहीं है जो कि प्रकाश के वेग के तुल्य वेग से गति कर रही हो, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा option number D, moving with a velocity equal to the speed of light, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दिया गया है कि स्थिति विज्ञान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, ठीक है, स्थिति विज्ञान। तो देखिए स्थिति विज्ञान जो है ये आपके विश्राम की गति से संबंधित है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विश्राम की गति, speed of rest. Next question जो कि दिया गया है कि पदार्थ के संवेग और वेग के अनुपात से कौन सी भौतिक राशि प्राप्त होती है। तो भाई काफ़ी इजी क्वेश्चन है। तो देखिए पदार्थ का वेग, संवेग और वेग का जो अनुपात होता है उससे द्रव्यमान प्राप्त होता है, ठीक है, यानी कि मास। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मास या फिर द्रव्यमान। चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि हवाओं की ऊर्जा होती है, ठीक है। ऑप्शंस दिए गए हैं केवल गतिज ऊर्जा, केवल स्थितिज ऊर्जा, वैद्युत ऊर्जा या फिर स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों।
तो देखिए भाई, हवाओं की जो ऊर्जा होती है वो केवल गतिज ऊर्जा के कारण होती है, ठीक है, यानी कि काइनेटिक एनर्जी। तो करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केवल गतिज ऊर्जा। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। आई होप आप लोगों को सारे क्वेश्चंस जो है वो समझ में आ गए होंगे और वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। दोस्तों सारे क्वेश्चंस जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। इस चैप्टर से जो है आपके एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन जो है बनेंगे, तो आप लोग इसको पूरा ध्यान से पढ़िएगा। और नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं आप लोगों को इसमें से न्यूमेरिकल भी करवाऊंगा, तो वीडियो को जो है नेक्स्ट वीडियो को भी पूरा ज़रूर से देखिएगा और इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, आप लोग जो है वहाँ पर उसको एक्सेस कर सकते हो। और एक क्वेश्चन जो है वो मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, आप लोग बताइएगा कि एक अश्व शक्ति यानी कि जो एक हॉर्स पावर होता है उसमें कितने वोट होते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है आप लोगों के लिए कि एक अश्व शक्ति यानी कि एक हॉर्स पावर में कितने वोट होते हैं, ठीक है। चलिए आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।